जिस भयंकर तरीके से लोग लड़ रहे हैं, मुझे लगा, क्या मैंने इसके किसी हिस्से पर ध्यान नहीं दिया? मुझे लगता है कि किसी ने बहुत ही सोचे समझे तरीके से अल्पसंख्यकों को यह संदेश भेजा कि आपकी नागरिकता खतरे में है। यह झूठ पिछले एक हफ़्ते तक फैला, अब फैलना रुक गया है।
नमस्कारम सद्गुरु। सद्गुरु, देश में CAA और nrc को लेकर बहुत हलचल हो रही है। हम कंफ्यूज्ड हैं और हम में से कई लोग ये भी नहीं जानते कि हम इसे कैसे समझें।
आप कहाँ से हैं?
हम लखनऊ से हैं और वहाँ बहुत कुछ हो रहा है।
हाँ, मैं जानता हूँ, लखनऊ के लोग उलझ गए हैं।
सद्गुरु, हम इस बारे में आपके विचार जानना चाहते हैं।
मेरे विचार cab caa बन गया, एक बिल एक एक्ट बन गया। देखिए, पिछले एक हफ़्ते में सड़कों पर हुई प्रतिक्रिया को देखते हुए मुझे लगा कि क्या मैंने इसके किसी हिस्से पर ध्यान नहीं दिया? वाकई, क्या मैंने इसका कोई पहलू नहीं देखा? क्योंकि मैंने ये एक्ट पूरा नहीं पढ़ा है। मैंने बस अखबारों से जाना है और जो भी सामान्य रूप से उपलब्ध है उससे। ये देखते हुए कि इसे कई तरह से स्पष्ट किया जा रहा है। देखिए, ये एक ज़मीन थी जिसके करीब बहत्तर साल पहले टुकड़े हो गए। भयंकर चीज़ें हुई। लगभग छह से सात लाख लोग मारे गए। तीस से चालीस लाख लोग दोनों देशों से दूसरी तरफ़ चले गए और भयंकर दुखों से गुजरे। और जो देश बने, कम से कम एक हिस्सा, भारत नहीं, बाकी के जो दो हिस्से बने, वो धार्मिक आधार पर बने। लोगों ने धार्मिक आधार पर ज़मीन के टुकड़े किए। सौभाग्य से हमने धर्मनिरपेक्ष होने का फैसला किया, लेकिन बाकियों ने धार्मिक गणतंत्र बनने का फैसला किया। लेकिन सभी दूसरी तरफ़ नहीं गए, क्योंकि लोग वहीं हज़ारों सालों से रह रहे हैं। हर कोई अपनी संपत्ति और जीवन छोड़कर नहीं चला आता, सिर्फ़ इसलिए कि किसी ने एक रेखा खींच दी। बहत्तर साल पहले बहुत से लोगों को समझ नहीं आया कि इस रेखा का क्या मतलब है, वाकई। तो काफ़ी बड़ी संख्या में लोग वहीं रुक गए।
प्रतिशत के बारे में काफ़ी वाद विवाद होता है, मैं उसका विशेषज्ञ नहीं हूँ। कहते हैं तेईस प्रतिशत पश्चिमी पाकिस्तान में रुक गए और लगभग तीस प्रतिशत पूर्वी पाकिस्तान में रुक गए। लोग ऐसा कहते हैं। किसी के पास सटीक संख्याएँ नहीं हैं, लेकिन लगभग यही आंकड़े हैं, ये पूरी तरह गलत नहीं हो सकते। फिर 1971 का युद्ध हुआ और पूर्वी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया। फिर अल्पसंख्यकों पर बहुत अत्याचार हुआ। उस समय लगभग 18 से 19 प्रतिशत लोग वहाँ से भारत आ गए। वो बस आकर रहने लगे, कोई उचित प्रबंध नहीं था। वो बस स्थानीय लोगों के साथ रहने लगे। उनमें से कुछ आज भी रेफ्यूजी कैंप में हैं, दुर्भाग्य से। भारत में ये स्थिति है।
The situation on the other side is different.
दूसरी तरफ़ स्थिति अलग है, क्योंकि अल्पसंख्यकों के खिलाफ कानूनी तौर पर भेदभाव है। यहाँ पर लोग कहेंगे कि भेदभाव है, लेकिन कानूनी तौर पर नहीं है। कोई व्यक्ति किसी के साथ भेदभाव कर सकता है, जो हर देश में किसी न किसी आधार पर होता है। नस्ल, धर्म, जाति, पंथ, लिंग, हर तरह के भेदभाव दुर्भाग्य से ज़्यादातर समाजों में मौजूद हैं। हम उससे बिल्कुल अछूते नहीं हैं। हमारे भी कुछ भेदभाव भरे व्यवहार हैं, लेकिन कानूनी तौर पर नहीं है। कानून की नज़रों में भारत के सभी नागरिक एक समान हैं। इस बारे में दो राय नहीं है। सामाजिक व्यवहार हर चीज़ संविधान जितनी ऊंचाई हासिल नहीं कर पाती। हर कोई यहाँ वहाँ अपना खेल खेलता रहता है। इसके अलग अलग कारण हैं। सामाजिक कारण है, राजनैतिक कारण है, आर्थिक कारण है, बहुत सी चीज़ें हैं। लेकिन दूसरी तरफ़ कानूनी भेदभाव है, जिनमें कानूनी तौर पर महिलाओं के खिलाफ गंभीर भेदभाव हैं कई स्तरों पर। कानूनी तौर पर लगभग हर अल्पसंख्यक समुदाय के खिलाफ भेदभाव हैं,
Just day before yesterday, a professor has been given a death sentence for blasphemy.
क्योंकि उन्होंने इंटरनेट पर कुछ लिखा जो वो धर्म पसंद नहीं करता। इस देश में ऐसी चीज़ें संभव नहीं है, ठीक है? सामाजिक प्रतिक्रिया हो सकती है जो दुनिया के हर हिस्से में होती है, लेकिन कानूनी तौर पर नहीं। मैं अजरबैजान के बाकू शहर में था।
एक
One hundred
पाकिस्तानी हिंदू बाकू आए थे, क्योंकि बाकू में एक अग्नि मंदिर है जो पाँच छह हज़ार साल पुराना है, जिसमें संस्कृत में शिलालेख मौजूद है। भारत के लोग इस अग्नि मंदिर की यात्रा करते आए हैं। इसे अग्नि काशी कहते हैं। तो जो लोग अग्नि की साधना करना चाहते हैं, क्योंकि वहाँ प्राकृतिक गैस के कारण ज़मीन पर ऐसे स्थान हैं जहाँ हमेशा से अग्नि जलती आई है, तो उन्होंने वहाँ एक अच्छा मंदिर बना दिया।
on the land or he's been
और ये ऐसी जगह है जहाँ लोग जाकर साधना करते हैं, मुख्य रूप से मृत्यु की साधना। वो अपने जीवन का आखिरी हिस्सा वहाँ बिताना चाहते हैं। लोग हज़ारों सालों से वहाँ जाते रहे हैं। भारत में हम बाकू मंदिर के बारे में अब पूरी तरह भूल चुके हैं, अग्नि मंदिर। लेकिन पाकिस्तानी हिंदू अब भी वहाँ जाते हैं। तो एक हिंदू वहाँ आए और उस दिन मुझे एक तस्वीरें लेनी पड़ी सभी के साथ। और फिर परिवार, और फिर दोस्त और ग्रुप, कुल मिलाकर एक शाम में 200 तस्वीरें। फिर उनमें से एक युवा आदमी, शायद बत्तीस तैंतीस साल की उम्र का, मेरे पास बुरी तरह से रोता हुआ आया।
bitterly
उसने बताया कि वो ढाई साल से शादीशुदा था। एक दिन दस बारह लोग आए, उसे पीटा और उसकी पत्नी को लेकर चले गए। और उसी शाम उन्होंने उसकी शादी एक अन्य आदमी से करा दी, जो दूसरे धर्म का था। और उस शाम को वो उसके साथ थी। ढाई सालों से उनकी शादी हो चुकी थी, वो साथ रहते थे। अब वो ज़बरदस्ती उसे ले गए। पुलिस शिकायत नहीं लेगी, वो कोर्ट में नहीं जा सकता, क्योंकि पाकिस्तान में हिंदू शादी कानूनी तौर पर मान्य नहीं है। क्या इससे बुरा कुछ होगा? मैं हैरान था कि ऐसा भी कानून है। मैंने इसकी जाँच नहीं की है, मुझे इसे जांचना चाहिए, किसी को इसे ठीक से जांचना चाहिए। लेकिन मैंने पूछा और कुछ अन्य लोगों ने कहा कि ऐसा है ही। मैं सौ प्रतिशत नहीं कह सकता, लेकिन इस आदमी का दुख सच्चा है कि वो उसकी पत्नी को ले गए, उसी शाम उसकी किसी और से शादी करा दी और उस शाम से उसे उस आदमी के साथ रहना पड़ा, क्योंकि उसकी शादी मान्य नहीं है, क्योंकि उसने हिंदू रस्म से शादी की है। उसने उन रस्मों से शादी नहीं की है जो अन्य धर्म की रस्में हैं,
propagating.
तो उसकी शादी मान्य नहीं है। तो लोग ऐसी चीज़ों से गुजरते रहे हैं। इसलिए कुछ बहुत थोड़े से लोग जो बहुत परेशान हो जाते हैं और वहाँ नहीं रह सकते, वो पिछले कुछ दशकों से यहाँ आते रहे हैं।
मेरी राय में CAA बहुत थोड़ी सी करुणा है जो बहुत देर से आई है, क्योंकि जिन अत्याचारों से वो गुजरे हैं, आंकड़े बताते हैं कि इतने सौ मंदिर थे, अब बस इतने हैं, क्योंकि व्यवस्थित तरीके से हर चीज को गिराया जा रहा है ताकि दूसरे धर्मों के लिए प्रार्थना की कोई जगह ना हो। ये सभी धर्मों के लिए किया जा रहा है, ना कि किसी एक के साथ, क्योंकि बुनियादी विश्वास ये है कि ये देश एक धर्म का है। सौभाग्य से भारत में ऐसा नहीं है। यहाँ लोग जो चाहे अपना सकते हैं, जो चाहे प्रचारित कर सकते हैं, सब कुछ उपलब्ध है। तो CAA कोई नए लोग नहीं ला रहा। देखिए, हमारी आबादी पहले ही ज्यादा है, यहाँ भी हमारी आबादी काफी है, तो यहाँ दूसरे देश से लाखों लोगों के आने की जरूरत नहीं है, चाहे वहाँ कैसी भी परिस्थिति हो। हम लोगों को लगातार नहीं अपना सकते। तो एक आखिरी तारीख तय की गई थी आसाम समझौते के हिसाब से 1971 या 72 में, क्योंकि उन दिनों भारी मात्रा में लोग आए। एक जाति संहार हुआ था जिसमें 30 लाख लोग मारे गए। बांग्लादेश की आज़ादी से थोड़ा सा पहले 30 लाख हिंदू मारे गए। तो उन दिनों जब भारी संख्या में लोग आए, तब स्थानीय लोग विरोध करने लगे, क्योंकि उनकी संस्कृति पर रिफ्यूजी हावी हो रहे थे। रिफ्यूजियों की आबादी स्थानीय आबादी से ज्यादा है आसाम में, इसीलिए वो हमेशा से विरोध करते रहे हैं। आप 70 के दशक के आसाम आंदोलन के बारे में जानते हैं। तो वहाँ उन्होंने एक समझौता किया कि हम सभी विदेशियों को पहचानेंगे और उन्हें वापस भेजेंगे या फिर से बांटेंगे, जो भी। पर ऐसा कभी नहीं हुआ, क्योंकि जिन्होंने वो समझौता किया था उन्होंने बस पेपर पर हस्ताक्षर किए, कदम नहीं उठाए। तो अब आखिरी तारीख है 2014। वो लोग जो उससे पहले आए हैं, यानी वो इस देश में 10-20 सालों से हैं, ड्राइविंग लाइसेंस के बिना, पासपोर्ट के बिना, राशन कार्ड के बिना, आधार कार्ड के बिना, किसी भी पहचान के बिना, बस जानवरों की तरह। इस देश में कोई मानवीय पहचान नहीं है। इस बहस की वजह से कि क्या हम उन्हें स्वीकार करें या ना करें। अब उन्होंने तय करके कहा कि 2014 तक जो भी आए हैं हम उन्हें स्वीकार करेंगे, लेकिन देश में हुई प्रतिक्रिया को देखकर।
मुझे हैरानी होती है कि क्या हम इतने कठोर दिल हैं कि कुछ कारणों से, लेकिन ये बिल सिर्फ़ धार्मिक अत्याचार पर केंद्रित है। आपको कोई और परेशानी है और आप यहाँ आना चाहते हैं, इसकी अनुमति नहीं है। आप आर्थिक अवसरों के लिए आना चाहते हैं तो नहीं आ सकते। अगर आप आना चाहते हैं तो उसकी एक अलग प्रक्रिया है। भारतीय नागरिकता के लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है और कानून की सामान्य प्रक्रिया से गुजर सकता है। किसी भी अन्य देश की तरह भारत में भी आप भारतीय नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सामान्य प्रक्रिया से गुजर सकते हैं। चाहे आपका धर्म कोई भी हो, आप भारत में आ सकते हैं। ये नागरिकता के लिए सामूहिक स्वीकृति है। ये उन लोगों के लिए है जो यहाँ रह रहे हैं। 2014 का मतलब है वो कम से कम सात सालों से यहाँ हैं, ज्यादातर पंद्रह से बीस सालों से। अब सड़कों पर हो रही प्रतिक्रिया को देखते हुए जिस भयंकर तरीके से लोग लड़ रहे हैं, मुझे लगा, क्या मैंने इसके किसी हिस्से पर ध्यान नहीं दिया? क्या कोई चीज मुझे समझ नहीं आ रही? लेकिन पिछले 24 घंटों में मैंने कुछ चीजें देखी, ये बस यही है। और सभी जानते हैं कि बस यही है। अब धीरे धीरे हर कोई अपना रवैया बदल रहा है और कह रहा है, नहीं नहीं, हम पुलिस के अत्याचारों की वजह से प्रतिक्रिया दे रहे हैं। देखिए, ऐसा लगता है सरकार का इस पर ध्यान नहीं था, क्योंकि उन्होंने इतने सरल मुद्दे पर इतनी बड़ी प्रतिक्रिया की उम्मीद नहीं की थी। तो उन्होंने सड़कों पर पर्याप्त पुलिस नहीं तैनात की, तो पुलिस की वाकई बुरी पिटाई हुई ज्यादातर जगहों पर बेरहमी से। जब कुछ हजार लोग 25 पुलिस वालों को घेर कर पीटेंगे तो स्वाभाविक रूप से जब ज्यादा पुलिसकर्मी आएँगे वो भी कुछ करेंगे। मैं किसी चीज को सही ठहराने की कोशिश नहीं कर रहा, ये सच्चाई है जो हमने पिछले आठ दिनों में देखी है। अब हर कोई अपना रवैया बदल रहा है और कह रहा है, नहीं नहीं, हमने ये कभी नहीं कहा कि धार्मिक भेदभाव है, बस पुलिस को यूनिवर्सिटी में नहीं घुसना चाहिए। लेकिन यूनिवर्सिटी के छात्र खदान के कर्मचारियों की तरह अंदर से सभी पर पत्थर फेंक सकते हैं और पुलिस को उन्हें रोकना नहीं चाहिए जब वो जाते हैं। तो अगर ये पत्थर फेंक रही हों और वो नहीं फेंक रही हों तो दोनों की पिटाई होगी, दुर्भाग्य से, क्योंकि वो उसके पास बैठी हैं। भीड़ में ये ऐसे ही काम करता है। क्या वो जाकर कहेंगे कि बस ये फेंक रही थी, बाकी नहीं फेंक रहे थे? ये ऐसे काम नहीं करता। जो भी साथ बैठे हैं सबकी पिटाई होगी।
लेकिन मुझे लगता है कि उन्होंने गोलियाँ नहीं चलाई, खुद पर काफ़ी काबू रखा, वरना बड़ी संख्या में लोग मर जाते। लखनऊ, जहाँ से आप हैं, वहाँ छप्पन पुलिस वालों को गोलियाँ लगी हैं। गोलियाँ कहाँ से आईं? लखनवी लोग। आप लोग क्या कर रहे हैं? पुलिस वालों को गोलियाँ लगी हैं। इसका क्या मतलब है? दुर्भाग्य है। ये एक भयंकर खेल है जो लोग खेल रहे हैं। मुझे लगता है कि कुछ लोगों में एक निराशा है, जिन्होंने बड़ी संख्या में धार्मिक समूहों को गलत सूचना दी, जो ये सोचकर जंगली काम करने लगे कि स्थानीय भारतीय मुस्लिम अपनी नागरिकता खो देंगे। उन्होंने यही सूचना दी। उन्होंने मैसेज भेजकर कहा कि वो भेदभाव कर रहे हैं और आप सभी अपनी नागरिकता खो देंगे और आपको बाहर फेंक दिया जाएगा। ये ऐसी शरारत इतने बड़े स्तर पर असरदार नहीं होनी चाहिए थी। ऐसा नहीं होना चाहिए था। ये दुर्भाग्य है। फिर भी आज के युग में जब आप अपने फोन पर एक्ट पढ़ सकते हैं कि उसमें क्या लिखा है, CAA में क्या लिखा है, ये कोई भी छात्र पढ़ सकता है, लेकिन वो सभी अनपढ़ों जैसा व्यवहार कर रहे हैं। वो प्रमुख यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं और वो एक एक्ट नहीं पढ़ पाए।
And how come they can't read the damn act?
ये बहुत ही दुखद है कि ऐसी चीज हो सकती है कि कोई भी एक्ट नहीं पढ़ता, सभी फैलाई गई बात पर विश्वास करते हैं। व्हाट्सएप उनका ज्ञान का स्रोत है। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ कि वो व्हाट्सएप पर पीएचडी नहीं कर रहे। ये वाकई भयंकर है कि सार्वजनिक प्रॉपर्टी जलाई और नष्ट की जा रही है। साधारण लोगों के स्कूटर, कारें और दुकानें बुरी तरह तहस नहस कर दिए गए। किस लिए? क्योंकि जब भीड़ उत्तेजित हो जाती है तब किसी को पता नहीं होता कि वो कोई चीज क्यों कर रहे हैं। सभी कुछ ना कुछ करते हैं। मुझे लगता है कि किसी ने बहुत ही सोचे समझे तरीके से अल्पसंख्यकों को यह संदेश भेजा कि आपकी नागरिकता खतरे में है, जो बिल्कुल झूठ है। दुर्भाग्य से ये फैला। ये झूठ पिछले एक हफ्ते तक फैला। अब फैलना रुक गया है। अब लोग समझ गए हैं कि ऐसा नहीं है। अब वो अलग अलग कारण ढूंढ रहे हैं कि उन्होंने वैसा क्यों किया। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। आप nrc भी चाहती हैं? आपने मुझे मुश्किल में डालने का इरादा कर लिया है।
देखिए, हर देश में एनआरसी होता है। ये शायद इस तरीके से न होता हो। एनआरसी का मतलब है कि हर नागरिक रजिस्टर्ड होना चाहिए। इस देश में रहने वाले सभी लोग रजिस्टर्ड होने चाहिए। हमारी कोशिश तो ये थी, कोयम्बटूर शहर में उन सभी कुत्तों को भी रजिस्टर करने की कोशिश हुई थी जिनके मालिक हैं। इसके पीछे विचार ये है कि हमें कुत्तों की संख्या पता होनी चाहिए, वरना हमें नहीं पता क्या होगा, क्योंकि कुछ बच्चों को कुत्तों ने मार दिया था। भटकते हुए सड़क के कुत्तों ने वो स्कूल के बच्चों पर हमला करके उन्हें खा गए, उन्हें मार डाला। तो फिर किसी ने सुझाव दिया, जो भी कुत्तों के मालिक हैं उनके पास टैग होना चाहिए, वो रजिस्टर्ड होने चाहिए, उनका जन्म और मृत्यु रजिस्टर्ड होनी चाहिए। जब हम कुत्तों को भी रजिस्टर कराना चाहते हैं तो क्या ये महत्वपूर्ण नहीं है कि इस देश में कितने इंसान हैं, वो कहाँ से आए, क्या वो यहाँ पैदा हुए थे, क्या वो बाहर से आए थे, उनके पूर्वज कौन हैं? क्या ये जरूरी नहीं है कि किसी देश को ये पता हो? अगर आप इस देश को अच्छे से चलाना चाहते हैं तो। लेकिन कुछ लोग सोचते हैं कि ये भी भेदभाव है, ये सभी के लिए, हम सभी के लिए हमें रजिस्टर करना होगा। अब वो आपको कई विकल्प दे रहे हैं। जन्म प्रमाण पत्र दिखाइए, लोग कह रहे हैं हमारे पास नहीं है। अपने स्कूल के बारे में बताइए, मैं कभी स्कूल नहीं गया। राशन कार्ड दिखाइए, मेरे पास नहीं है। आधार कार्ड दिखाइए, मेरे पास नहीं है। चुनाव कार्ड दिखाइए, मेरे पास नहीं है। तो फिर आप हैं कौन? और अगर आपके पास इनमें से कुछ नहीं है तो तीन गवाहों को लाओ जो आपको जानते हैं कुछ समय से। नहीं, मेरे पास गवाह भी नहीं है। आप कौन हैं? बस यही हुआ है। मुझे लगता है कि किसी वजह से सरकार इसे ठीक से लोगों तक पहुंचाने में असफल रही है, वरना व्यक्तिगत रूप से मैं इन चीजों में एक भी मुद्दा नहीं देखता। लेकिन सूचना पहुंचाने के अर्थों में देखें तो जैसे इसे पहुंचाया गया, कुछ लोग इसे खतरे के रूप में देख रहे हैं। ये धारणा निश्चित रूप से बदलनी चाहिए। अगर कोई भी खतरे की आशंका जता रहा है इन दो बहुत ही जरूरी चीजों से, एक मेरे विचार से कुछ करुणा है जो बहुत देर से आ रही है, मेरे विचार में जल्दी आ जानी चाहिए थी। दूसरा, एक देश के लिए बिल्कुल जरूरी है कि देश के हर नागरिक को रजिस्टर किया जाए। देखिए यहाँ कितने विदेशी बैठे हैं, हम नहीं जानते वो कौन है।
हाँ, हमें ये जानना चाहिए कि वो कहाँ से आए हैं और वो क्यों आए हैं, है ना? किसी भी देश में ये एक सच्चाई है। तो इतनी सरल चीज़ को मुझे लगता है सही तरीके से ना फैलाने की वजह से लोगों ने इसका फ़ायदा उठाया और ये सुनिश्चित किया कि गलत जानकारी फैले और यूनिवर्सिटी के अनपढ़ युवा जंगली बन गए।